Hello student, welcome to this video. आपके final प्रश्न यहाँ पर आ चुके हैं आपके काव्य खंड से, गद्य खंड से और आपके कृतिका से। साथ ही यहाँ पर मैं आपको जो आपका काव्यबोध है, ठीक है, जो आपका काव्यबोध भाषा बोध है, उसमें से भी एक प्रश्न इसमें ऐड किया है मैंने, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला प्रश्न है उषा कविता में, यहाँ पर सॉल्यूशन के साथ हम देख रहे हैं, ठीक है, सभी प्रश्न है सॉल्यूशन के साथ, इसलिए आपको सभी प्रश्नों को उत्तर को सभी बिल्कुल अच्छे से कर लेना है। कल मैंने टेंथ वालों को भी इस, इसी प्रकार से बताए थे और आप देख सकते हैं बिल्कुल सभी प्रश्न एज it is आ गए हैं, बिल्कुल जो भी मैंने बताया था, ठीक है, आप उनको भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका पहला प्रश्न आ गया है, उषा कविता में गाँव की शोभा कैसे बताई गई है। तो इसका आंसर आप देखेंगे, उषा कविता में गाँव की सुबह की गतिशील चित्र है, ठीक है, गांव की सुबह का गतिशील चित्र है। कविता में प्रयुक्त उपमानों को देखकर यह बात सुनिश्चित ढंग से कही जा सकती है। भोर के नीले आकाश के लिए राग से लीपा हुआ गीला चौका, केसर से धुली काली सिल तथा लाल खड़िया चाक मली हुई स्लेट आदि उपमान प्रयुक्त हुए हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की विशेषता लिखिए, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सभी यहाँ पर देखो स्टार वाले क्वेश्चन है, देख सकते हैं आप, यहाँ पर सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की विशेषताएं आप देख सकते हैं। यहाँ पर पहली विशेषता उनकी है परंपरावादी, ठीक है, ये आपको पूछा ही जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्रश्न आपको पूछा ही जाना है, इसलिए अच्छे से आप उसको कंप्लीट कर लीजिए। यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की विशेषता देखिए, यशोधर बाबू परंपरावादी हैं, उन्हें पुराने रीति रिवाज अच्छे लगते हैं, वे संयुक्त परिवार के समर्थक हैं, उन्हें पत्नी व बेटी का संवरना अच्छा नहीं लगता, घर की भौतिक चीज़ों से उन्हें चिढ़ है। तो यहाँ पर पहली इनकी विशेषता हो जाएगी। दूसरी अब विशेषता पाश्चात्य संस्कृति के विरोधी है ये, उसके बाद इसका आप इसका वर्णन कर सकते हैं। धार्मिक भी है, तो यहाँ पर प्रवचन सुनना, संध्या पूजन करना, मंदिर जाना, धार्मिक किताबें पढ़ना उनके जीवन का अहम हिस्सा है, जो किशन दास से विरासत में प्राप्त है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आप लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आपके सामने, भक्तिन के वास्तविक नाम, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये आने वाला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए भक्तिन का वास्तविक नाम क्या है, वह इसे लोगों से क्यों छिपाती है। तो देखिए भक्तिन का वास्तविक नाम लक्ष्मी था। लक्ष्मी अर्थात होता है धन की देवी, किंतु ऐश्वर्य और समृद्धि सूचक नाम के अनुरूप उसका जीवन नहीं था, अर्थात वह बेहद गरीब थी, इसलिए लोगों के नाम बड़े और दर्शन छोटे जैसी कहावतों के उपहास से बचने के लिए उसने अपना नाम छुपाया। तो यहाँ पर इसका आंसर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। भक्तिन के स्वभाव की दो विशेषताएं आपको लिखनी है। तो देखिए भक्तिन लेखिका लेखिका महादेवी वर्मा की सेविका सेविका है। लेखिका ने उसके जीवन संघर्ष का वर्णन किया है, उसके चरित्र की निम्नलिखित विशेषता सामने आई हैं। तो देखिए संघर्षशील महिला है, ठीक है, तो संघर्षशील महिला पहली विशेषता हो जाएगी। भक्तिन बेहद स्वभाविनी है, ठीक है, स्वाभिमानी है। पिता की मृत्यु के बाद विमाता के कठोर व्यवहार से उसके मायके जाना, मतलब उसने मायके जाना छोड़ दिया। पति की मृत्यु के बाद उसने किसी का पल्ला नहीं थामा और स्वयं मेहनत करके घर चलाया। जमींदार द्वारा अपमानित किए जाने पर वह गांव छोड़कर शहर आ गई। तो इस प्रकार से संघर्षशील महिला और सच्ची सेविका, यहाँ पर दो विशेषताएं भक्तिन की आप लिख सकते हैं, वो विशेषताएं आपकी आने वाली हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद देखिए बात को कील की तरह ठोकना क्या है, ये सभी प्रश्न आपको प्रश्न बैंक में एडिट मिल जाएंगे, उसका सॉल्यूशन मैं साथ में आपको दे रहा हूँ, तो इनको अच्छे से आप कंप्लीट करके जाना। बात को कील की तरह ठोकना क्या है, ऐसा क्यों ठोकना क्या है, ऐसा क्यों किया जाता है, तो देखिए इसका आंसर इस प्रकार से लगेंगे। बात को कील की तरह ठोकना का तात्पर्य है कि प्रभावहीन तथा निरर्थक निरर्थक हुई बात को किसी भी तरह लोगों को समझाकर वहीं खत्म करना, इसको हम बोलते हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है जिससे बात ऊपर से कविता की तरह जान पड़ती है, बात को जैसे तैसे प्रभावी बनाने की कोशिश की जाती है। उसके बाद देखिए बानरों की व्याकुलता के कोई दो कारण, तो यहाँ पर देखिए बानरों की व्याकुलता के दो कारण यहाँ पर लिख सकते हैं। लक्ष्मण की मूर्छा तोड़ने हेतु हनुमान जी का संजीवनी बूटी लेकर समय पर ना लौटने से बानर व्याकुल हो जाते हैं। उसके बाद प्रभु राम का मूर्छित लक्ष्मण हेतु प्रलाप सुनकर सारे बानर व्याकुल हो जाते हैं। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, बाजार की सार्थकता किस पर निर्भर है? ठीक है, तो बाजार की सार्थकता किस पर निर्भर है, तो इसका आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, शमशेर की कविता के आधार पर गांव की सुबह की दो विशेषता लिखिए। ये भी आपका देखिए प्री बोर्ड में पूछा गया था ये प्रश्न, तो इसलिए इसमें आपकी बोर्ड परीक्षा में भी आ सकता है, इसको अच्छे से आप कंप्लीट कर लीजिए। दो विशेषता, गाँव की सुबह में केसर से घुली केसर से धुली काली सिल है, राख से लीपा हुआ चौका है। गांव की सुबह में स्लेट की कालीमा पर चाक से रंग मलते अदृश्य बच्चों के नन्हे हाथ हैं। तो इस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे। और उसके उसके बाद देखिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आपके सामने, चिड़िया के, ठीक है, चिड़ियों के बच्चे नीड़ों से क्यों झांकते हैं? ठीक है, ये वा, ये वाला क्वेश्चन भी आपका पूछा गया है शायद। ठीक है, इसको भी आप अच्छे से कंप्लीट कर लीजिए। इतने इसमें जितने भी प्रश्न हैं आपके सिलेक्टिव भी मैंने इसमें डाले हैं, एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, तो देखिए इसमें आप इस प्रकार से लिखेंगे, बच्चे इस बात इस बात की आशा में नीड़ों से झांक रहे होंगे कि सुबह से भोजन की तलाश में निकले उनके माता पिता सूर्यास्त की बेला में आपस अब वापस आ रहे होंगे, उनके लिए भोजन का दाना लाएंगे। इस आशा में बच्चे नीड़ों से झांककर अपने माता पिता की प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो इस प्रकार से इसका आंसर लिखेंगे। यशोधर बाबू के तकिया कलाम वाक्यांशों में से कोई दो वाक्यांश लिखिए जो हुआ होगा समहाउ इम्प्रॉपर। तो इनके दो तकिया कलाम वाक्यांश हैं, इस प्रकार से इनको आप लिख सकते हैं। उसके बाद आनंदा को उसके पिता ने पाठशाला जाने से क्यों रोक दिया, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आपके सामने, इसको अच्छे से आप याद कर लीजिए, यहीं से सीधे याद कर लीजिए, अभी तक नहीं किया है तो, और याद कर लिया है तो इसको एक बार आप इसको रिवीजन जरूर करके जाना, क्योंकि परीक्षा में रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर देख सकते हैं मोहनजोदड़ो में बड़े घरों में भी छोटे कमरे होने का क्या कारण हो सकता है। ठीक है, और उसके बाद देखिए मैं आपको बता दूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, कवि परिचय, लेखक परिचय, काव्यबोध, भाषा बोध और जो आपका पत्र लेखन, निबंध लेखन, सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने डाल दिए हैं। आप चैनल प्लेलिस्ट को चेकआउट कीजिए, वहाँ पर भी video मिल जाएगा या फिर आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मोहनजोदड़ो में बड़े घरों में भी छोटे छोटे कमरे होने का कारण यह हो सकता है कि शहर की आबादी काफ़ी रही होगी। दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि बड़े घरों में निचली मंजिल में नौकर चाकर रहते होंगे, ऐसा अमेरिकी नृतत्व शास्त्री ग्रेगरी पोसेल का मानना है, ठीक है। इस प्रकार से इसका आंसर लिख सकते हैं। जूझ कहानी में आपको किस पात्र में सबसे अधिक प्रभावित किया, उसके चरित्र की दो विशेषता लिखी है। तो जूझ कहानी में किसे कि, किस किसने आपको प्रभावित किया उसका आपको नाम लिख देना है, उसके उसकी दो विशेषता भी लिखनी है। तो ठीक है, इसमें यहाँ पर आनंदा नाम के पात्र की विशेषता लिखनी है, तो इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न, निज के उद्गार से निज और के उद्गार से कवि का क्या तात्पर्य है? तो निज और के उद्गार से कवि का तात्पर्य है कि कवि अपने हृदय की भावनाओं को व्यक्त कर रहे हैं, अपने हृदय के प्रेम भाव को लेकर कवि यहाँ से वहाँ घूमता फिरता रहता है। तो इस प्रकार से इसका आंसर लिख सकते हैं। कवि को उद्गार और उपहार क्यों प्रिय है, इसका भी आप इसको याद कर लीजिए। उसके बाद देखिए बच्चन जी को संसार क्यों प्रिय नहीं है? तो बच्चन जी को संसार इसलिए प्रिय नहीं है क्योंकि यह अपूर्ण और अधूरा है, जबकि कवि सपनों की दुनिया में खोया रहता है जहाँ कोई अभाव नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन भी हमने ऐड किया है, इसमें देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपका, वैसे तो इसमें ये आपका भाषा बोध या काव्य बोध से, तो यहाँ पर देख सकते हैं लुट्टन ढोलक को अपना गुरु मानता है। तो यहाँ पर आपको निर्देश अनुसार वाक्य परिवर्तित करना है, तो प्रश्नवाचक आपको इसको बनाना है। तो इसमें कैसे बना सकते हैं आप, इसको बना सकते हैं क्या लुट्टन ढोलक को अपना गुरु मानता है, तो इसका आंसर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्या लुट्टन ढोलक को अपना गुरु मानता है, तो क्वेश्चन मार्क आपको जरूर से लगाना है, क्वेश्चन मार्क जो नहीं लगाएगा उसका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न आपका देख सकते हैं, अंग्रेजी का प्रश्न पत्र बहुत सरल है, बिना भाव बदले निषेधात्मक इसको बनाना है। निषेधात्मक यानी इसमें नहीं जोड़ना है, लेकिन इसमें आपको कैसे बनाना है, इसमें भाव नहीं आपका चेंज होना चाहिए। तो इसमें आप बना सकते हैं अंग्रेजी का प्रश्न पत्र बहुत कठिन नहीं है, ठीक है। तो कठिन नहीं है या सरल है तो वो एक ही है, तो इस प्रकार से इसको आप बना सकते हैं। इस बार लेखक की रचना पत्रिका में छप जाए, तो यहाँ पर संदेहवाचक आपको बनाना है। तो देखिए इनके सबके आंसर मैंने नीचे यहाँ पर आपको बता दिए हैं, तो इस प्रकार से इनको आप लिख लीजिए, यहाँ पर इनको आप बनाना सीख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएंगे आपके। उसके बाद देखिए एक और प्रश्न आपका बचा हुआ है, लिट्टन सिंह की कीर्ति दूर दूर तक कैसे फैली हुई फैल गई, तो इसका आंसर लिखेंगे लुट्टन सिंह की कीर्ति राज पहलवान राज पहलवान बन जाने के बाद दूर दूर तक फैल गई। राजा ने दरबार में रखा पौष्टिक भोजन व राजा की स्नेह दृष्टि से उसने सभी नामी पहलवान को हरा दिया। तो इस प्रकार से आप लिख, लिख सकते हैं। तो यहाँ पर तक यहाँ तक आपके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। यहाँ पर एक काव्यबोध सॉरी काव्य खंड और आपके गद्य खंड के थे। इसमें साथ ही सहायक वचन जो आपकी पुस्तिका है, जो आपकी पुस्तिका है कृतिका, उससे भी प्रश्न थे। तो यहाँ पर सॉरी इसमें आपकी बितान है, ठीक है, टेंथ में कृतिका है। तो इस प्रकार से आपके हो जाएंगे। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और video को लाइक, और नए हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। Thanks for watching, मिलते हैं एक और नए video में। आप पुराने video जरूर से चेकआउट कीजिए चैनल पर जाकर, वहां पर आपको मिलेंगे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि कल आपके परीक्षा में आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं, तो उनको जरूर देखना।